तो मेरा नाम आशीष है। आज हम general Science के बायोलॉजी पार्ट देखेंगे, ठीक है। बायोलॉजी में पहला पार्ट होगा और general Science का टोटल चौथा पार्ट होगा। इसमें टोटल तीस क्वेश्चन शामिल किए गए हैं। इससे पहले तीस तीस क्वेश्चन का तीन वीडियो फिजिक्स का बन चुका है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहाँ से आप वीडियो को देख सकते हैं। चलिए हम आज का पहला प्रश्न देखते हैं। हमारा जो पहला प्रश्न है, फूलों के अध्ययन को कहते हैं फ्रेनोलॉजी, एंथोलॉजी, एग्रोस्टोलॉजी, पैलिनोलॉजी। तो फ्रेनोलॉजी को मस्तिष्क के भागों का अध्ययन, जो मस्तिष्क के विभिन्न भाग हैं उनके अध्ययन से संबंधित है, इसका मतलब फ्रेनोलॉजी नहीं होगा। एंथोलॉजी, एंथोलॉजी में फूलों का अध्ययन किया जाता है, ठीक है, तो इसलिए बी ऑप्शन सही हो जाएगा। एग्रोस्टोलॉजी में, एग्रोस्टोलॉजी में घासों का अध्ययन किया जाता है, जैसे नाम ही से देख लीजिए एग्रो, ठीक है, एग्रो जहाँ आ जाए वहाँ समझ लीजिए घास का अध्ययन होगा। पैलिनोलॉजी, जो पैलिनोलॉजी है, पैलिनोलॉजी पराग कणों, पराग कणों का अध्ययन करता है। तो यहाँ पर आपको देख लीजिए एंथोलॉजी, ऑप्शन बी सही है। दोस्तों मैं आपको कुछ महत्वपूर्ण बताते हैं जिसमें किसका अध्ययन किया जाता है। आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, आप स्क्रीन देखिए। मायोलॉजी, ठीक है, मायोलॉजी मनुष्य की पेशियों का अध्ययन करता है। मैमोलॉजी स्तनधारी जंतुओं का अध्ययन करता है। और उसके बाद आंकोलॉजी, देख रहे हैं आंकोलॉजी, आंकोलॉजी है आपका कैंसर व संबंधित ट्यूमर का अध्ययन। और ऑस्टियोलॉजी, ऑस्टियोलॉजी है आपका अस्थियों का अध्ययन। सेरोलॉजी है आपका रुधिर सीरम का वैज्ञानिक अध्ययन। और हीमेटोलॉजी है रुधिर का अध्ययन। न्यूरोलॉजी है तंत्रिका तंत्र से संबंधित अध्ययन। पैथोलॉजी से है रोगों की प्रकृति, लक्षण व कारकों का अध्ययन। अब आगे इसी तरह देखिए वायरस विज्ञान, जिसे वायरोलॉजी कहते हैं, वायरोलॉजी में विषाणुओं का अध्ययन किया जाता है। बैक्टीरियोलॉजी में जीवाणुओं का अध्ययन किया जाता है। एंटोमोलॉजी में कीटों का अध्ययन किया जाता है। और मिर्मेकोलॉजी में चींटियों का अध्ययन किया जाता है। साथ ही आपको ये भी बता देता हूँ, आप देखिए वहाँ पे सर्पेंटोलॉजी, सर्पेंटोलॉजी में सर्पों का अध्ययन, हर्पेटोलॉजी में उभयचर या सरीसृपों का अध्ययन किया जाता है। ये सभी दोस्तों एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी इम्पोर्टेंट है।
अगला देखिए दूसरा, रेशम कीट पालन को कहते हैं एपीकल्चर, हॉर्टिकल्चर, सेरीकल्चर या फिर फ्लोरिकल्चर। फ्लोरिकल्चर। तो इस प्रश्न का उत्तर सी हो जाएगा, सेरीकल्चर। ठीक है, सेरीकल्चर रेशम कीट पालन को कहते हैं। अब एपीकल्चर में क्या है? एपीकल्चर में मधुमक्खी पालन है। ठीक है, ध्यान रखिएगा, मधुमक्खी पालन या फिर शहद उत्पादन। ठीक है, हार्टिकल्चर में फूल एवं फल देने वाले पौधों का अध्ययन किया जाता है। और सेरीकल्चर आप लोग पता ही है। फ्लोरिकल्चर में क्या है? फ्लोरिकल्चर में फूलों का अध्ययन किया जाता है, वो फूल जो सजावट के काम में आते हैं। आपको मैं ये भी बता रहा हूँ कि कुछ ऐसे भी हैं जो मैं आपको बता रहा हूँ काफ़ी इंपॉर्टेंट है, उसको आप जो है स्क्रीन पे देखिए और स्क्रीन पर से आप लोग नोट कीजिएगा। देखिए एवीकल्चर, एवीकल्चर में मछली पालन, ओ सॉरी पक्षी पालन है। और एक्वाकल्चर में है जलीय जीवों या फिर जंतु एवं वनस्पतियों का संवर्धन है। पिसीकल्चर में है आपका मछली पालन। ठीक है, पिसीकल्चर में मछली पालन है। और आपका फ्लोरिकल्चर आप यहाँ पे पता ही है, फूलों की खेती होती है। ओलेरीकल्चर, ठीक है, ओलेरीकल्चर है देखिए सब्जियों की खेती है। ठीक है, उसके बाद पोमोलॉजी में आइए, पोमोलॉजी फलों का कृषि है। और एग्रो एग्रोनॉमी देखिए, एग्रोनॉमी में है फसलों की खेती। और वर्मी कल्चर देखिए केचुआ पालन। ठीक है, वर्मी कल्चर केचुआ पालन। विटीकल्चर देखिए अंगूर उत्पादन। ठीक है, विटीकल्चर अंगूर उत्पादन। और मोरीकल्चर देखिए शहतूत की खेती। और सिट्रीकल्चर देखिए, सिट्रीकल्चर है खट्टे फल एवं खट्टे फलों व फल उत्पादकों का संवर्धन। ठीक है, इसी तरह देखिए आप बेजीकल्चर में सब्जियां सब्जियों एवं पौधों की कृषि, ठीक है, से संबंधित है। अब आप इसको नोट कीजिएगा, इसको आप वीडियो को पॉज करके आप खुद नोट बनाइएगा। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम की दृष्टि से। अगला देखिए तीसरा क्वेश्चन, कीट संवर्धन क्या है? कीट संवर्धन क्या है? कीटों की वृद्धि करने का विज्ञान, जंतुओं के अध्ययन करने का विज्ञान, मछलियों के अध्ययन करने का विज्ञान, कीटों को मारने का विज्ञान। तो इस प्रश्न का उत्तर ए हो जाएगा, कीटों की वृद्धि करने का विज्ञान। ठीक है, कीट संबंधन, कीट संवर्धन जो है वो आमतौर पर केचुआ केचुआ को वृद्धि करने का विज्ञान है। केचुआ क्या है? केचुआ को किसानों का मित्र कहा जाता है, भूमि का आंत कहा जाता है। केचुआ खाद या वर्मी कंपोस्ट पोषक पदार्थों से भरपूर एक उत्तम जैव उर्वरक है।
अगला देखिए चौथा है, जेरोंटोलॉजी निम्नलिखित में से किसके अध्ययन से संबंधित है? शिशु, महिलाएं, त्वचा की बीमारी या फिर वृद्ध। तो यहाँ पर ऑप्शन डी सही हो जाएगा, इस प्रश्न का उत्तर वृद्ध हो जाएगा। जेरोंटोलॉजी आमतौर जेरोंटोलॉजी सामान्यतः जो है वृद्ध व्यक्तियों से संबंधित है। इसका जो काम है, जैसे मनुष्य में बुढ़ापा आ जाता है या फिर जीर्णता आ जाती है, तो जो मनुष्य में बुढ़ापा आता है, शरीर के कौन-कौन से क्रियात्मक परिवर्तन उत्तरदायी है, ये पता लगाने के लिए जेरोंटोलॉजी का उपयोग किया जाता है। जेरोंटोलॉजी जीव विज्ञान की एक उपशाखा है, ठीक है। जब वृद्धा कोई व्यक्ति जो है वृद्ध हो जाता है तो मांसपेशियां क्या हो जाती हैं, उसकी शिथिल हो जाती हैं और शरीर के अंग भी युवावस्था की तरह कार्य नहीं कर पाते हैं, ठीक। अगला देखिए पांचवा, अस्थियों का अध्ययन विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत किया जाता है? ऑस्टियोलॉजी, ओरोलॉजी, सेरोलॉजी, जियोलॉजी। तो आपको बता दें ऑप्शन ए सही जाएगा, अस्थियों का अध्ययन ऑस्टियोलॉजी, ठीक है, ऑस्टियोलॉजी के अंतर्गत किया जाता है। बाकी ओरोलॉजी जो है वो पर्वतों का अध्ययन किया जाता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा पर्वतों का अध्ययन। और यहाँ पर आपका जो सेरोलॉजी है, सेरोलॉजी जो है पीछे अभी बताया था ही, रुधिर सीरम से संबंधित है, ठीक है, रुधिर सीरम का वैज्ञानिक अध्ययन से संबंधित है। और जियोलॉजी आप सभी को पता है, पृथ्वी की आंतरिक संरचना तथा उसमें पाए जाने वाले पदार्थों का अध्ययन किया जाता है। अगला देखिए छठवां क्वेश्चन है, हाइड्रोपोनिक्स क्या है? मृदाविहीन पादप संवर्धन, पादप में कलम लगाना, सब्जियों का अध्ययन, जल संरक्षण। इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ए, मृदाविहीन पादप संवर्धन। देखिए हाइड जो हाइड्रोपोनिक्स है, हाइड्रोपोनिक्स एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें खनिज पोषक तत्वों के विलयन के प्रयोग द्वारा जल में पौधों को उगाया जाता है। फिर से आपको बता रहा हूँ, हाइड्रोपोनिक्स एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें खनिज पोषक तत्वों के विलयन के प्रयोग द्वारा जल में पौधों को उगाया जाता है। यह पौधों को उगाने की ऐसी विधि है जिसमें भूमि में पौधे नहीं उगाए जाते हैं, ठीक। अगला देखिए सातवां, विकासवाद का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया? स्पेंसर ने, डार्विन ने, वालिस ने, न्यूटन ने। तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा बी, डार्विन ने। अगला क्वेश्चन देखिए आठवां, गर्म रुधिर वाले जंतु वह होते हैं जो अपने शरीर के तापक्रम को वातावरण के तापक्रम से नीचे रखते हैं, वातावरण के तापक्रम से ऊंचा रखते हैं, हमेशा एक सा बनाए रखते हैं, या फिर वातावरण के तापक्रम को बनाए रखते हैं। ठीक है, वातावरण के तापक्रम को बराबर बनाए रखते हैं। तो इस प्रश्न का उत्तर सी हो जाएगा, हमेशा एक सा बनाए रखते हैं। देखिए हम आपको रुधिर, गर्म रुधिर वाले बताते हैं। गर्म रुधिर वाले वह जंतु होते हैं जिनका शरीर का ताप वातावरण के ताप से प्रभावित नहीं होता है, वह ताप सदैव एक सा बना रहता है। इसके अंतर्गत क्या क्या आते हैं? पक्षी आते हैं और स्तनधारी आते हैं। ठीक है, बाकी जो इसको हम एक प्रकार से समतापी भी कह सकते हैं। ठीक है, समतापी जो असमतापी में है, असमतापी के अंतर्गत मछली हो जाएगा, उभयचर, सरीसृप इत्यादि जंतु आते हैं जिनके शरीर का ताप वातावरण ता, वातावरण के ताप के अनुसार घटता बढ़ता रहता है। ठीक है, अगला देखिए नौवां क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन मछली नहीं है? ध्यान रखिएगा कौन मछली नहीं है। स्टार फिश, साफिश, पाइप फिश या फिर गिटार फिश। तो यहाँ पर आपका उत्तर ए हो जाएगा, स्टार फिश। स्टार फिश मछली नहीं है। ठीक है, लेकिन ये मछलियों की तरह इनके नाम मिलते जुलते हैं, लेकिन ये वास्तविक रूप से मछली नहीं है। स्टार फिश इसमें मछली नहीं है, बाकी sawfish, guitar fish, pipe fish ये सभी क्या हैं? मछली हैं। साथ ही आपको ये भी बता रहा हूँ कि कौन-कौन से और ऐसे नाम हैं जो मछली नहीं है। इसमें एक है जेली फिश, नाम तो सुना होगा, जेली फिश भी मछली नहीं है। सिल्वर फिश ये भी मछली नहीं है। कैटल फिश ये भी मछली नहीं है। Hag fish, razor fish, cray fish इत्यादि मछलियाँ इत्यादि ऐसे हैं जो मछली नहीं हैं। ठीक है, देखिए अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी वास्तविक रूप से मछली है? स्टार फिश, जेलीफिश, डॉग फिश, समुद्री घोड़ा। अभी पिछले ही क्वेश्चन में मैंने बताया था कि स्टार फिश मछली नहीं है, जेलीफिश मछली नहीं है, डॉग फिश मछली नहीं है, तो बच गया समुद्री घोड़ा। ऑप्शन डी सही हो जाएगा, समुद्री घोड़ा एक मछली है। अगला देखिए ग्यारहवां क्वेश्चन, निम्नलिखित जंतुओं पर विचार कीजिए। समुद्री गाय, समुद्री घोड़ा, समुद्री सिंह, उपर्युक्त में से कौन सा से स्तनधारी है या हैं? केवल एक, केवल एक और तीन, केवल दो और तीन, एक दो और तीन। तो यहाँ पर हमें स्तनधारी ढूंढना है। समुद्री गाय एक स्तनधारी है, ठीक है, ये समुद्र में ही पाया जाता है, ये समुद्री स्तनधारी है, ये टोटली शाकाहारी होते हैं। अब समुद्री घोड़ा क्या है? ये मछली है, ठीक है, ये मछली है। समुद्री सिंह भी एक स्तनधारी जीव है। तो यहाँ पर पहला और तीसरा कथन हमारा सही हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन बी राइट हो जाएगा, एक और तीन।
अगला क्वेश्चन देखिए बारहवां, एम्फीबिया बताता है बहुत तेजी से चलने वाली नाव को, केवल जल में ही रह सकने वाले पशुओं को, केवल स्थल पर ही रह सकने वाले पशुओं को, जल एवं स्थल दोनों पर ही रह सकने वाले पशुओं को। एम्फीबिया का हिंदी का जो मतलब होता है वो उभयचर वर्ग है। तो उभयचर का क्या मतलब है? उभयचर का मतलब है कि जो जल और थल दोनों जगह पाए जाते हैं, ठीक है। तो इसलिए ऑप्शन डी यहाँ पर सही हो जाएगा, जल एवं स्थल दोनों ही स्थान पर रह सकने वाले पशुओं को, जैसे मेढक हो गया या टोड हो गया। ये सब क्या है? ये असमतापी होते हैं। ये जंतु क्या होते हैं? असमतापी। असमतापी का मतलब है कि इनके इनके शरीर का जो तापमान है वो वातावरण ताप के अनुसार क्या होता है, घटता बढ़ता रहता है। और जो मनुष्य है, जो स्तनधारी जीव हैं, वो क्या होते हैं? जैसे पक्षी और स्तनधारी जीव वो समतापी होते हैं। इनका जो टेम्परेचर होता है बॉडी का वो एक समान रहता है, वातावरण वातावरण के तापमान के हिसाब से बदलता नहीं है। अगला देखिए तेरहवां क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस जंतु में खुर नहीं पाए जाते हैं? हिरण, गीदड़, जेब्रा, घोड़ा। तो ऑप्शन बी सही हो जाएगा, गीदड़। गीदड़ जो है कुत्ते गीदड़ कुत्ते के परिवार से परिवार की एक प्रजाति है। कुत्ता आप लोग देखे होंगे, कुत्ते के जो पैर होते हैं वो गद्दीदार होते हैं और नाखून होते हैं, ठीक है। तो गीदड़ भी, जो गीदड़ के पैर भी होते हैं वो गद्दीदार होते हैं और उनके पैर में नाखून होता है। बाकी जो हिरण है, हिरण, जेब्रा और घोड़ा, इसको भी आप देखे होंगे, घोड़ा देखे होंगे, हिरण भी कहीं ना कहीं आप जो है चिड़ियाघर में देखे होंगे या जेब्रा भी देखे होंगे। तो उनके क्या होते हैं, उनके पैर के खुर पाए जाते हैं, ठीक है। तो इसलिए जो क्वेश्चन पूछ रहा है कि किस जंतु में खुर नहीं पाए जाते हैं, वो गीदड़ में नहीं पाए जाते हैं। अगला देखिए चौदहवां क्वेश्चन, निम्न निम्नांकित में कौन सा कीट नहीं है? यहाँ पर कीट नहीं है, खटमल, मकड़ी, घरेलू मक्खी या फिर मच्छर। तो इस प्रश्न का उत्तर बी हो जाएगा, मकड़ी। मकड़ी कीट नहीं है। मकड़ी का जो वर्ग है वो आपको बता रहे हैं एरैक्निडा, ठीक है, एरैक्निडा, एरैक्निडा तथा क्रम एरैनी का एक जंतु है, ठीक है। मकड़ी जो है अपने उदर के पश्च भाग में स्थित ग्रंथियों के स्राव से जाल बनाती है। सभी मकड़ियाँ परभक्षी होते हैं। सभी मकड़ियाँ क्या होती हैं? परभक्षी होती हैं, ठीक है। इस मकड़ी वर्ग में मकड़ी जो है कीट वर्ग के अंतर्गत नहीं आता है। मकड़ी में आठ पैर पाए जाते हैं। कितने? आठ पैर, आठ पैर पाए जाते हैं। बाकी इसमें इसमें सब में छः पैर पाए जाते हैं।
अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा जानवर ठोस मूत्र उत्सर्जित करता है? कंगारू चूहा, जिराफ, गिलहरी, ऊंट। तो इस प्रश्न का उत्तर ए हो जाएगा, कंगारू चूहा। कंगारू चूहा जो है बिना पानी पिए काफ़ी लंबे समय तक जीवित रह सकता है। उसमें यह अनुकूलता उसके उत्सर्जन तंत्र यानी कि वृक्क की विशेष संरचना की संरचना व कार्य प्रणाली के अंतर्गत या कार्य प्रणाली के कारण होता है। तो ठोस मूत्र उत्सर्जन करने जो करता है वो कंगारू चूहा करता है। अगला देखिए सोलहवां, सांप के जहरीले विषदंत होते हैं जो रूपांतरित रूप है चिबुकस्थि दंत के, तालु दंत के, स्वानीय दंत के या फिर जंभिका दंत के। तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा, जंभिका दंत के। ठीक है, अगला देखिए सत्रहवां क्वेश्चन, चट्टान पर उगने वाले पादप कहलाते हैं अधिपादपी, लवणोद्भिद, मरुद्भिद या फिर शैलोद्भिद। तो इस प्रश्न का उत्तर ऑप्शन डी हो जाएगा, शैलोद्भिद। अगला क्वेश्चन देखिए अठारहवां, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? यहाँ पर सही सुमेलित नहीं है ढूंढना में है। अमरवेल तना परजीवी, चंदन जड़ परजीवी, आर्किड अधिपादप, घटपर्णी जलोद्भिद। तो यहाँ पर आपको जो कौन सा सुमेलित नहीं वो ढूंढना है। अमरवेल तना परजीवी ये सही है, ये मैच कर रहा है। चंदन जड़ परजीवी ये भी मैच कर रहा है। आर्किड अधिपादप ये भी मैच कर रहा है। घटपर्णी जलोद्भिद ये मैच नहीं कर रहा है। घटपर्णी एक कीट भक्षी है, कीट भक्षी मतलब ये कीटों को खाता है, तो इसलिए यहाँ कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? तो सुमेलित नहीं है, डी सुमेलित नहीं है, तो इसलिए डी ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। अगला देखिए उन्नीसवां, पौधे के कौन से भाग से हल्दी प्राप्त होती है? जड़, फल, पुष्प, तना। तो इस प्रश्न का उत्तर ऑप्शन डी हो जाएगा, तना। कहीं कहीं प्रकंद भी लिख के आता है, तो इसमें घबराने वाली बात नहीं है, प्रकंद को ही तना कहा जाता है। तो इसलिए अगर ऑप्शन में प्रकंद हो तो प्रकंद भी मार सकते हैं, लगा सकते हैं, और तना है तो तना ही मार सकते हैं। ठीक है, तो इस प्रश्न का उत्तर ऑप्शन डी तना। अगला देखिए बीसवां, निम्न में से कौन सा तना है? सलजम, अदरक, गाजर, शकरकंद। तो ऑप्शन बी सही हो जाएगा, अदरक। अदरक एक तना है। बाकी ये सलजम, गाजर ये सब क्या है? जड़ों की श्रेणी में आते हैं, इनमें जड़ पाया जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए इक्कीसवां, फलीदार पौधों की जड़ों में उपस्थित गांठों में पाए जाने वाले नत्रजन स्थिरीकरण जीवाणु है मृतोपजीवी, पराश्रयी, सहजीवी, प्रोटोपघटनी। तो इस प्रश्न का उत्तर सी सही हो जाएगा, सहजीवी। ठीक, देखो फलीदार पादपों की जड़ों में मौजूद गांठों में पाए जाने वाले विशेष जीवाणु राइजोबियम सहजीविता का जीवन यापन करते हैं। ठीक, ये क्या करते हैं, ये जीवाणु नाइट्रोजन यौगिकीकरण द्वारा नाइट्रोजन को नाइट्रेट में बदलकर पौधों को उपलब्ध कराते हैं। वहीं दूसरी ओर यह फलीदार पौधा इन्हें आवास और भोजन उपलब्ध कराता है। अगला देखिए बाईसवां, मटर पौधा है शाक, पुष्प, झाड़ी, इनमें से कोई नहीं। तो इस प्रश्न का उत्तर ए हो जाएगा, शाक। मटर आप सभी को पता है एक द्विबीजी पौधा है, द्विबीजी पत्री पौधा है, या एक वर्षीय होता है, यानी कि एक साल में एक ही बार होता है। इस पौधे का तना काफ़ी कमज़ोर होता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए तेईसवां, लौंग है तना की गांठें, जड़ की गांठें, बंद कलियां, बीज। तो लौंग है बंद कलियां, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। अगला देखिए, लहसुन की अभिलक्षा लाक्षणिक गंध का कारण है क्लोरो यौगिक, सल्फर यौगिक, फ्लोरीन यौगिक, एसिटिक अम्ल। तो लहसुन में जो स्मेल आता है, स्मेल का जो कारण होता है वो सल्फर यौगिक है, तो इसलिए ऑप्शन बी हमारा राइट हो जाएगा। अगला देखिए पच्चीसवां क्वेश्चन, प्याज के छिलके उतारने पर आंसू आते हैं क्योंकि प्याज निष्कासित करते हैं सल्फोनिक अम्ल, सल्फेनिक अम्ल, एमिनो अम्ल, कार्बोलिक अम्ल। तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा सल्फेनिक अम्ल, ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। वैसे आप लोगों को पता है जब जब भी आप लोग प्याज काटते हैं या प्याज कटता है कहीं तो आसपास रहते हैं तो आपके आंखों में आंसू आ जाता है। तो कभी आप सोचे हैं किस वजह से आता है? जब प्याज काटा जाता है तो वहाँ पे सिंथेज, ठीक है, सिंथेज नामक एंजाइम निकलता है। अब यही सिंथेज एंजाइम जो है प्याज में जो ए, सल, सल्फाक्साइड यानी कि एमिनो अम्ल को सल्फेनिक अम्ल में बदल देता है, और जब यही सल्फेनिक अम्ल निकलता है तो हमारी आंखों में क्या आता है, आंसू आता है। अगला देखिए छब्बीसवां, मिर्च तीखी होती है क्योंकि उसमें उपस्थित होता है लाइकोपिन, कैप्सेइसिन, रिसिन, एरिको एरिकोलिन। तो मिर्च जो तीखी होती है वो होती है कैप्सेइसिन की वजह से, ठीक है, तो इसलिए ऑप्शन बी सही हो जाएगा, कैप्सेइसिन। अगला देखिए सत्ताईसवां क्वेश्चन, कुनैन सिनकोना पादप के किस भाग में प्राकृतिक रूप से पाई जाती हैं? जड़, फल, बीज, छाल। तो इस प्रश्न का उत्तर डी सही हो जाएगा, छाल।
अगला देखिए अट्ठाईसवां क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा अनाज मानव निर्मित है? सेकेल, सीरियल, पोमैटो, ट्रिटिकेल, उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो इस प्रश्न का उत्तर सी सही हो जाएगा, ट्रिटिकेल। ट्रिटिकेल में क्या होता है? ट्रिटिकेल में क्या वैज्ञानिकों ने क्या किया कि गेहूं का ट्रिटिकम, राई का सिकेल, फिर से बता रहा हूं, जो गेहूं का एक ट्रिटिकम है उसको वैज्ञानिकों ने लिया और राई का सिकेल को क्या कर दिए, संकरण करा के तैयार किया। और इस संकरण में गेहूं के मादा और राई के नर भाग यानी कि परागकरण का उपयोग किया जाता है। ये अनाज वैसे आमतौर पर स्वीडन और स्विट्जरलैंड द्वारा उत्पन्न किया गया है। इनको मुख्यतः जो है पशुओं के चारे के लिए उगाया जाता है। इसे रोटी अच्छी खासी नहीं बन पाती है। अगला देखिए, मरुभूमि के पादप अधिकतर होते हैं बीबीपेरस, मांसल, शाकीय, विषमपर्णी। तो इस प्रश्न का उत्तर बी हो जाएगा, मांसल। यानी कि मरुभूमि में जो पौधे पाए जाएंगे तो पौधे के जो कुछ भाग होंगे वो जल को संचित रखने संचित रखने का काम करते हैं। तो संचित रखने के जो काम करेंगे वो मांसल या स्थूल ही होते हैं। ठीक है, आज का लास्ट क्वेश्चन है तीसवां क्वेश्चन, पौधे जो नमक युक्त मिट्टी में उगते हैं को क्या कहते हैं? जीरोफाइट, हाइड्रोफाइट, हेलोफाइट, सक्यूलेंट। तो इस प्रश्न का उत्तर ऑप्शन सी से, सी सही हो जाएगा, हेलोफाइट। ठीक है, तो दोस्तों आज का वीडियो आप लोग कैसा लगा? वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। कल फिर मिलते हैं तीस क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।